Hello friends, welcome back to my channel traditional stylish Priyanka. आज की जो वीडियो है लहंगा हॉल के ऊपर है। बहुत ही खूबसूरत, बहुत ही प्यारे लहंगे का कलेक्शन है। वो पार्टी वेयर हॉल है, वेडिंग है हॉल है, बहुत ही खूबसूरत है। फेस्टिवल में भी आप इसे वियर कर सकते हैं। Karwa chauth आने वाली है, आप Karwa chauth में भी इन लहंगों को वियर कर सकते हैं। आप किसी भी फेस्टिवल में या फिर किसी भी वेडिंग सीजन में, पार्टी में आप इसे वियर कर सकते हैं। बहुत सारे आपको कॉम्प्लीमेंट मिलने वाले हैं इन सभी को वियर करने के बाद। बहुत ही खूबसूरत है, काफ़ी अफोर्डेबल प्राइस में भी हैं। और ये सारा कलेक्शन जो आज का मेरा है, ये सारा कलेक्शन मेरा josh india का है। बहुत ही खूबसूरत लहंगे हैं, बहुत ही प्यारे हैं और इतने कम और इतने अफोर्डेबल प्राइस में आपको बहुत ही ज़्यादा पसंद आएंगे ये सारे लहंगे। आज का हॉल आपको बहुत ही ज़्यादा पसंद आने वाला है। अगर आपको वीडियो थोड़ी सी भी पसंद आती है तो वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करिएगा। बहुत सारी हमने बातें कर ली, अब चलते हैं हम अपना जल्दी से अपना हॉल वीडियो शुरू करते हैं। इनकी जो पैकेजिंग है वो आप पहले देख लीजिए फ्रेंड्स। इस तरह के आपको ट्रांसपेरेंट बैग में और जिप वाले बैग में बहुत ही अच्छे से पैक होके आपको आइटम रिसीव होता है। मैं इसे ओपन कर लेती हूँ। बहुत ही खूबसूरत और बहुत ही प्यारा येलो कलर का लहंगा है। जब मैंने इसे साइड पे देखा था मुझे बहुत ही खूबसूरत, बहुत ही औसम लगा था ये लहंगा। और मैं स्क्रीन पे इसकी पिक्चर भी मेंशन कर दूंगी और इसकी प्राइस भी मेंशन कर दूंगी। बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत है और ये इसकी वेस्ट लाइन पे इस तरह से एम्ब्रॉयडरी की गई है, आप देख सकते हैं। सीक्वेंस का काम किया गया है और ये जो सितारा वर्क है इस समय काफ़ी ट्रेंड में है। सीक्वेंस वर्क इस समय बहुत ही ज़्यादा ट्रेंड में है और बहुत ही खूबसूरत भी लगते हैं किसी भी पार्टी फंक्शन में वियर करने पे। वेस्ट लाइन पे आपको इस तरह से पूरा काम मिल जाता है और इसमें जो डोरी लगी है उसमें इस तरह से आपको येलो कलर के कपड़े के टेसल्स मिल जाते हैं। आप चाहें तो इसे रिमूव करा के बहुत ही खूबसूरत सी लटकन भी आप इसमें लगवा सकते हैं। आपको यहाँ पे एक जिप मिल जाती है, इस तरह से आपको यहाँ पे एक जिप मिल जाती है जिसे आप यहाँ पे क्लोज, और जिप मिलने से ये होता है ना कि आपकी वेस्ट लाइन पे आराम से आप इस लहंगे को वियर कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं आती है। बहुत ही। और ये लहंगा जो है सेमी स्टिच नहीं है, पूरा फुल्ली स्टिच लहंगा आपको रिसीव होगा। और इस तरह से, और जो इसका फैब्रिक है बहुत ही बढ़िया, बहुत ही अच्छी क्वालिटी का जॉर्जेट का फैब्रिक है और बहुत ही प्यारा <laughs> येलो कलर है। मुझे बहुत ही ज़्यादा पसंद आया, बहुत ही खूबसूरत है। इस तरह से जो है आपको यहाँ पे फ्रिल फ्रिल वाली डिज़ाइन पैटर्न मिल जाएगी। एक बार आप पूरे लहंगे को पास से देख लीजिए फ्रेंड्स। इस, इसका जो घेर है बहुत ही औसम है, बहुत ही बढ़िया है और बिल्कुल एकदम सॉफ्ट सा लहंगा है। जब आप इसे वियर करेंगे तो आपको बहुत ही कंफर्टेबल फील होने वाला है और बहुत ही हैवी लुक भी देगा। बहुत ही ज़्यादा इसकी घेर है, आप देख लीजिए फ्रेंड्स, बहुत ही हैवी घेर वाला ये लहंगा है। इस तरह से इसकी घेर है। बहुत ट्राई ऑन भी आपको दिखाऊंगी, हाँ, स्क्रीन पे मैं मेंशन कर दूंगी। ट्राई ऑन पहनने पे बहुत ही खूबसूरत और बहुत ही औसम लुक आने वाला है और I hope आपको भी ये लहंगा बहुत ही पसंद आ रहा होगा। और इस लहंगे में जो है आ, आपको अलग से जो है can can लगवाने की ज़रूरत नहीं है। इसकी लेयरिंग देख लीजिए, ये इस तरह से फर्स्ट लेयर है इसकी, ये इसकी सेकंड लेयर है, सैटन फैब्रिक की लेयर है। उसके बाद आपको इस तरह से कैन कैन मिल जाता है जो इस लहंगे को काफ़ी अच्छा घेर प्रोवाइड करता है। इस तरह का आपको कैन कैन मिलेगा, फ्रिल पैटर्न में आपको कैन कैन मिल जाएगी। फिर उसके बाद जो है आपको एक और जो है साटन साटन की लेयर मिल जाएगी अंदर के साइड में, जो कि वियर करने में काफ़ी कंफर्टेबल रहती है और बहुत, और ये ऐसा लहंगा है कि इसमें बहुत ज़्यादा वर्क नहीं किया है तो आप इसे आ, किसी भी छोटे मोटे पार्टी फंक्शन में भी आराम से वियर कर सकते हैं। अगर बहुत ही ज़्यादा एम्ब्रॉयडरी और बहुत ही ज़्यादा हैवी लुक होता तो फिर सिर्फ हम इसे हैवी पार्टी के लिए या फिर वेडिंग सीजन के लिए इसे रख देते हैं तो आपके अलमीरा में सिर्फ ये स्टोर रहता। लेकिन ऐसा लहंगा है जिसे आप हमेशा यूज़ कर सकते हैं, छोटे मोटे पार्टी फंक्शन, पूजा, बहुत सारे फेस्टिवल में, Karwa chauth में, दिवाली में, दुर्गा पूजा में आप इसे यूज़ कर सकते हैं। बहुत ही खूबसूरत है। अगर आप येलो कलर के लहंगे में इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो आप इन्वेस्ट कर सकते हैं इसमें। बात कर लेते हैं इसके दुपट्टा की। इसका दुपट्टा अगेन बहुत ही खूबसूरत <laughs> दुपट्टा है और पूरा सीक्वेंस का काम मिलेगा आपको। ये इस तरह से ये दुपट्टा है। ये दुपट्टे का जो है बॉर्डर है, इस तरह से आपको सीक्वेंस वर्क का काम मिल जाता है जो कि बहुत ही प्रिटी है और बहुत ही छोटे-छोटे वाले सीक्वेंस का काम किया गया है। एक बार आप पास से देख लीजिए फ्रेंड्स, बहुत ही छोटे-छोटे वाले सीक्वेंस वर्क से काम किया गया है। और ये बॉर्डर जो है आपको दुपट्टे में चारों तरफ मिलेगा ये बॉर्डर, और पूरे दुपट्टे में जाल वर्क है, रेशम से वर्क है और सिर्फ बीच में आपको एक जगह जो इस तरह से सीक्वेंस का वर्क मिल जाता है जो कि बहुत ही खूबसूरत लगने वाला है। ये दुपट्टा वियर करने के बाद बहुत ही खूबसूरत है। इसके दुपट्टे को हैवी लुक दिया गया है क्योंकि लहंगे में कोई भी एम्ब्रॉयडरी नहीं है, सिर्फ वेस्ट लाइन पे आपको एम्ब्रॉयडरी मिल जाती है और बहुत ही खूबसूरत दुपट्टा है। दुपट्टे की लेंथ भी स्टैंडर्ड लेंथ है, बहुत ही अच्छी लेंथ का दुपट्टा है ये। और इस दुपट्टे को अगेन आप मल्टीपर्पज़ तरीके से यूज़ कर सकते हैं, बहुत सारे अपने कुर्ते और सूट्स के साथ मैच कर सकते हैं। बात कर लेते हैं इसकी जो इन्होंने ब्लाउज़ प्रोवाइड की है। इस तरह से ये ब्लाउज़ है, नेट फैब्रिक का ही है और इस पे जो है बहुत सा सारे सीक्वेंस वर्क और रेशम का वर्क का काम किया गया है। आप एक बार पास से देख लीजिए फ्रेंड्स, इस तरह से इस पे वर्क किया गया है। बहुत ही भरा हुआ फुल एम्ब्रॉयडर्ड ब्लाउज मिलेगा आपको। ये बैक साइड है, ये फ्रंट साइड है, आप देख लीजिए पूरा।
और
इसकी स्लीव भी जो है इन्होंने फुल स्लीव रखी है, फुल स्लीव पे पूरी एम्ब्रॉयडरी आपको मिलेगी। फुल स्लीव आप इस तरह से है इसकी, देख लीजिए इसमें फुल स्लीव का पैटर्न बना हुआ है। फुल स्लीव के लिए पूरी एम्ब्रॉयडरी दी गई है। इस तरह से आप देख सकते हैं स्लीव के लिए भी इन्होंने एम्ब्रॉयडरी प्रोवाइड की हुई है। और अगेन जो है इन्होंने इस तरह से एक बॉर्डर भी यहाँ पे प्रोवाइड किया गया है कि आप जिस तरह से भी बुटीक से डिज़ाइन करवाना चाहते हैं करवा सकते हैं, या फिर स्लीव में लगवा सकते हैं, या फिर आपको जहाँ भी सूटेबल लगे आप उसे डिज़ाइन करवा सकते हैं। के बाद ये लहंगे का लुक ऑसम आने वाला है, आपको बहुत सारे कॉम्प्लीमेंट मिलने वाले हैं और सभी पूछेंगे आपने इस लहंगे को कहाँ से बाई किया है।
नेक्स्ट जो लहंगा मैंने मंगाया हुआ है josh india से, उसे भी हम ओपन करके देख लेते हैं। अगेन ये भी बहुत ही अच्छी पैकेजिंग के साथ मुझे रिसीव हुआ है। ये सारे प्रोडक्ट आपको इसी तरह के ट्रांसपेरेंट बैग में रिसीव होंगे, जिसमें आप यूज़ करने के बाद अपने कपड़ों को स्टोर कर सकते हैं आराम से। बहुत ही खूबसूरत लहंगा अगेन ये भी है। इसका कलर मुझे बहुत ही प्यारा लगा, बहुत ही औसम कलर है। सबसे पहले हम बात करेंगे स्कर्ट की। इस तरह से इसकी वेस्ट लाइन पे जो है इन्होंने बॉर्डर बनाया हुआ है, सैटन का फैब्रिक है और फैब्रिक बिल्कुल एक गाजरी और कोरल पिंक सा कलर है जो कि बहुत ही खूबसूरत है। ना ये रेड है, ना पिंक है, ना गाजरी कलर है, कोरल रेड कलर कह सकते हैं। I don't know perfectly इस कलर को क्या कहते हैं, लेकिन इतना खूबसूरत, इतना प्यारा कलर है ये। हर ओकेज़न पे आप इसे वियर कर सकते हैं, करवा चौथ में आप इसे वियर कर सकते हैं, किसी भी वेडिंग फंक्शन में आप इसे वियर कर सकते हैं, या फिर किसी भी पार्टी में भी आप इसे वियर कर सकते हैं। बहुत ही खूबसूरत लगने वाला है और बहुत ही प्यारा लग रहा है। नेट का फैब्रिक है ये और नेट के फैब्रिक पे आपको सीक्वेंस का काम मिल जाता है। अगेन सीक्वेंस वर्क बहुत ही ज़्यादा ट्रेंड में है, बहुत ही खूबसूरत भी लगता है पार्टी में वियर करने पे। आप देख सकते हैं इस तरह से छोटी-छोटी बूटियाँ आपको मिल जाएंगी सीक्वेंस। और ये जो है सेमी स्टिच है, इस तरह से किनारे में ओपन है और आप अपने वेस्ट लाइन के साइज़ के अकॉर्डिंग आप इसे स्टिच करवा सकते हैं। और ये मुझे लगता है forty two to forty four size वालों को बहुत ही आराम से आ जाएगी और बहुत ही प्यारा लहंगा है और बहुत ही सॉफ्ट वाला नेट है, ऐसा नहीं बहुत ही रफ वाला नेट है जो आपको बिल्कुल चुभेगा और बहुत ही वो बहुत ही सॉफ्ट नेट है। पूरा लहंगा एक बार हम देख लेते हैं। इस तरह से ये लहंगा है, आप देख लीजिए फ्रेंड्स, बहुत ही खूबसूरत है। बिल्कुल जो झिलमिल झिलमिल इसमें जो ये सितारे लगे हैं, आ, किसी भी पार्टी फंक्शन में जब आप वियर करेंगे तो बहुत ही खूबसूरत लुक आने वाला है। नीचे के साइड में जो है आपको इस तरह से आपको चौड़ा सा बॉर्डर मिल जाता है और इस पे जो है आपको थ्रेड वर्क मिलता है। ग्रे कलर के जरी वर्क से जो है एम्ब्रॉयडरी की गई है, एकदम नीटली फिनिश्ड एम्ब्रॉयडरी है। ऐसा कहीं से कुछ भी नहीं है कि बहुत ही ज़्यादा मैसी है या फिर इसकी एम्ब्रॉयडरी नहीं अच्छी है, बहुत ही नीटली फिनिश्ड। और वो ग्रे कलर का जो जरी वर्क का कॉम्बिनेशन दिया गया बहुत ही औसम लग रहा है जो। और इस पे जो आपको सीक्वेंस वर्क लगे हुए हैं ये भी ग्रे कलर में है, तो कोरल पिंक या कोरल रेड जो भी इसे परफेक्टली मुझे नहीं पता इस कलर को क्या कहते हैं, उस कलर के साथ ये कॉम्बिनेशन औसम लग रहा है। और बात करें इस लहंगे की लेयरिंग की, तो इस तरह से एक नेट का फैब्रिक का लेयर मिल जाता है। उसके बाद ये जो आपको सैटन वाली जो फैब्रिक मिलती है, इसमें आपको बहुत ही चौड़ा सा जो है आई थिंक जो बकरम वाले कपड़े हार्ड वाले आते हैं जिससे घेर एक लहंगे को शेप मिल सके, वो लगा हुआ है। और उसके बाद जो है आपको जो है अगेन फिर एक कैन कैन, और वो भी बिल्कुल फ्रिल वाली कैन कैन मिलती है जिससे बहुत ही हैवी सा लुक आए और ज़्यादा घेर इसको प्रोवाइड हो सके, इसलिए फ्रिल वाली जो है कैन कैन लगाई हुई है। फिर उसके बाद जो है आपको एक और सैटन की लेयर मिल जाती है। जो अंदर की लेयर है वो बहुत ही सॉफ्ट है जिससे आपको वेयर करने में कोई भी दिक्कत या कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी। इस वजह से जो है अंदर की जो सैटन की लेयर है उसे कंफर्टेबली आप इस लहंगे को वियर कर सकते हैं।
और आप देखिए डबल कैन कैन का इसमें इस्तेमाल किया गया है। ऊपर की साइड भी बहुत ही हार्ड सा मटेरियल है, जो बकरम साइड या फिर या I know don't know इसके अंदर क्या है, लेकिन मुझे लगता है कैन कैन ही है। और फिर उसके बाद आपको फ्रिल वाली कैन कैन मिल जाती है।
ये
ये लहंगा है, आप देख लीजिए फ्रेंड्स, इसका ट्राई ऑन आपको जो है स्क्रीन पे दिख जाएगा और इसकी जो प्राइस है वो भी मैं स्क्रीन पे मेंशन कर दूँगी। और बहुत ही आसानी से आप इसे परचेज कर सकते हैं। मैंने लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी है, वहाँ पे जाके आपको इसे परचेज कर लेना है। और इनकी सेवन डेज़ की जो है रिटर्न पॉलिसी भी है, तो अगर चाहें, अगर आपको कोई प्रोडक्ट डैमेज रिसीव होता है या फिर आपको कोई प्रोडक्ट नहीं पसंद आता है तो आप उसे रिटर्न कर सकते हैं। लेकिन आप, मुझे पूरा फुल हंड्रेड परसेंट यकीन है कि आपको ये प्रोडक्ट बिल्कुल भी आप वापस नहीं करेंगे, क्योंकि बहुत ही प्यारा है, बहुत ही खूबसूरत है। इस तरह से ये दुपट्टा है, दुपट्टे में आपको इस तरह से बॉर्डर मिल जाती है सीक्वेंस वर्क वाली। आप देख लीजिए फ्रेंड्स, ग्रे कलर का सीक्वेंस लगा हुआ है और बीच-बीच में आपको इस तरह से बूटियां मिल जाती हैं सीक्वेंस वर्क वाली ही, जो कि बहुत ही खूबसूरती से इस पे बनाई गई हैं। और ये इसका दुपट्टा है, आप देख लीजिए फ्रेंड्स। और चारों तरफ ये आपको बॉर्डर मिल जाएगी, जो ये सीक्वेंस वाली बॉर्डर लगी हुई है। इस तरह बहुत ही सॉफ्ट वाला नेटी अच्छी क्वालिटी का लहंगा है, बिल्कुल भी आपको रिग्रेट नहीं होगा इसको बाई करने के बाद। और इसके बाद से इसी में अटैच इन्होंने ये ब्लाउज़ का भी कपड़ा अटैच किया हुआ है, आप देख लीजिए फ्रेंड्स। फुल एम्ब्रॉयडर्ड ब्लाउज़ आपको मिलेगा और ये सिल्क का मटेरियल है, जो सैटन काइंड ऑफ सिल्क है, सैटन का जो मटेरियल होता है, इसमें भी ग्रे कलर के थ्रेड से एम्ब्रॉयडरी की गई है और जो सीक्वेंस वर्क जो है इसमें लगाया गया है, बहुत ही खूबसूरती से इस पर एम्ब्रॉयडरी की गई है। पूरा ब्लाउज़ आपको भरा हुआ मिलेगा। ये फ्रंट साइड है, उसके बाद ये बैक साइड है और बहुत ही खूबसूरत सा ब्लाउज़ है। और इसकी स्लीव पे इन्होंने जो है कोई भी डिज़ाइन या कोई भी एम्ब्रॉयडरी नहीं प्रोवाइड की, तो बहुत ही छोटी सी आप चाहे तो स्लीव बनवा सकते हैं, क्योंकि जैसा कि पिक्चर में दिखाया गया था स्लीवलेस ब्लाउज़ का लुक क्रिएट किया गया था। तो अगर आप स्लीवलेस नहीं पहनते हैं तो आप चाहें तो बिल्कुल छोटी सी ब्लाउज़ आप बनवा सकते हैं, बहुत ही खूबसूरत सी आपकी ब्लाउज़ तैयार हो जाएगी लहंगे की। नेक्स्ट जो मैं आपसे शेयर करने वाली हूँ, बहुत ही खूबसूरत कुर्ता और स्कर्ट का सेट है, बहुत ही प्यारा है, बहुत ही खूबसूरत तरह के बैग में पैक होके आया था। इसे मैं ओपन कर लेती हूँ। इसके साथ इन्होंने पिक्चर भी प्रोवाइड की हुई है, आप देख लीजिए फ्रेंड्स, इस तरह से है और ये लुक आने वाला है। आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, इस तरह से डार्क ग्रीन और लाइट ग्रीन का कॉम्बिनेशन बनाया गया है। इस बहुत ही प्यारी एम्ब्रॉयडरी है, बहुत ही नीटली फिनिश, जैसा पिक में दिखाया गया है सेम एज इट इज़ वैसी ही है। और ऐसा एक बार पास से देखिए फ्रेंड्स, बहुत ही खूबसूरत एम्ब्रॉयडरी है। इस पे आपको थ्रेड वर्क, जरी वर्क और स्टोन का भी वर्क मिल जाएगा, जो कि बहुत ही प्यारी, बहुत ही खूबसूरत लगी मुझे। बहुत ही प्यारी है, बहुत ही नीटली फिनिश्ड है, बिल्कुल रिच लुक आ रहा है इस एम्ब्रॉयडरी का, बहुत ही रिच लुक आ रहा है। और इस पे जो है हल्का हल्का गाजरी और पिंक सेट से भी एम्ब्रॉयडरी की गई है, जरी वर्क है, स्टोन वर्क है, वाइट वाली जरी वर्क से भी ये जो आपको वाइट वाइट बीच में काम दिख रहा है, ये जो है रेशम का धागा नहीं, ये जरी वर्क का ही काम है। बहुत ही खूबसूरत एम्ब्रॉयडरी है गाइस, बहुत इसे एक बार ज़रूर ट्राई करिए, आपको बहुत ही पसंद आने वाला है। इसकी भी प्राइस मैं पिक में मेंशन कर दूँगी स्क्रीन पे और इसका ट्राई ऑन भी आपको दिख जाएगा। बूटियाँ मिल जाती हैं पूरे कुर्ते पे। फिर उसके बाद जो है नीचे के वो दोनों साइड जो है आपको एकदम स्ट्रेट सी एम्ब्रॉयडरी वाली लाइन मिल जाती है और बीच में जो है आपको इस तरह से बड़े-बड़े फ्लावर्स मिल जाते हैं। और जैसे जैसे हम नीचे के साइड बढ़ते हैं, नीचे के साइड में बहुत ही चौड़ा सा, बहुत ही खूबसूरत सा बॉर्डर है, आप देख लीजिए। और ये बिल्कुल कटिंग वाले जो बॉर्डर होते हैं उस टाइप का इसमें बॉर्डर बना हुआ है। बहुत ही खूबसूरत लग रहा है, बहुत ही प्यारा लग रहा है और इसकी एम्ब्रॉयडरी मुझे बहुत ही पसंद आई गाइस, बहुत ही पसंद आई। और बहुत ही अच्छा कलर कॉम्बिनेशन भी है, हर स्किन टोन पे ये कलर अच्छा ही लगता है। इस तरह से नीचे वाले कुर्ते की डिज़ाइन एक बार आप फिर से देख लीजिए फ्रेंड्स, इस तरह से इस कुर्ते की डिज़ाइन आपको मिल जाएगी। और इसके अंदर जो है आपको इन्होंने सैटन का जो अच्छी क्वालिटी का सैटन का अस्तर भी प्रोवाइड किया है, तो इसके लिए आपको अस्तर खरीदने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। इसमें लाइनिंग इन्होंने दी हुई है। अब बात करें स्लीव की, तो ये स्लीव का ये पोर्शन है। स्लीव पे भी अगेन बहुत ही खूबसूरत सी एम्ब्रॉयडरी आपको मिल जाती है। इस तरह से एम्ब्रॉयडरी मिल जाएगी आपको स्लीव पे। कॉम्बिनेशन है वो तो बिल्कुल ऑसम लगा मुझे। डार्क ग्रीन के साथ लाइट ग्रीन का कॉम्बिनेशन जो इन्होंने दिया है मुझे काफ़ी पसंद आया। दोस्तों अगर आप कोई बहुत ही खूबसूरत सा कुर्ते के साथ स्कर्ट का सेट ढूंढ रहे हैं तो आप इसमें ज़रूर इन्वेस्ट करिए, आपको बिल्कुल भी रिग्रेट नहीं होगा या मेरे पैसे वेस्ट हो गए हैं। और ये ऐसा सेट है, इसका स्कर्ट जो है मैं भी आपको दिखाऊंगी, बहुत ही खूबसूरत है। उसके साथ आप चाहें तो कोई डिफरेंट टाइप का ब्लाउज़ या फिर कोई भी टॉप कैरी करके उसे लहंगे का भी लुक आप क्रिएट कर सकते हैं। बहुत ही अच्छा सॉफ्ट सा साटन का फैब्रिक का ऊपर की साइड में आपको बेल्ट मिल जाती है। और उसके बाद जो है बिल्कुल ये जो ग्रीन कलर है मुझे काफ़ी पसंद आया। और इसका ये जो नेट का फैब्रिक है बहुत ही सॉफ्ट है और हल्का सा शाइनी भी है। एक बार आप पास से देख लीजिए, बहुत ही प्यारा है, बहुत ही खूबसूरत इस पर एम्ब्रॉयडरी की गई है फ्रेंड्स। गाइस आप देख लीजिए इसकी एम्ब्रॉयडरी कितनी प्यारी है, कितनी खूबसूरत है, बहुत ही खूबसूरत है। स्कर्ट जो है इन्होंने प्लेन प्रोवाइड की, उसके बाद से आपको इस तरह से छोटी-छोटी बूटियाँ मिल जाएंगी पूरे स्कर्ट में और बहुत ही खूबसूरत बूटियाँ हैं। उसके बाद आपको बहुत ही चौड़ा सा जो है एकदम चौड़ा सा बॉर्डर मिल जाता है जो कि बहुत ही खूबसूरत एम्ब्रॉयडरी के साथ किया गया है। आप एक बार पास से देख लीजिए फ्रेंड्स, बहुत ही खूबसूरत एम्ब्रॉयडरी इस पर की गई है। I think कैमरे में कैच हो पा रहा होगा। बहुत ही नीटली फिनिश्ड प्यारी सी एम्ब्रॉयडरी इस पे की गई है जिस पे किसी का भी दिल आ सकता है। बहुत ही खूबसूरत है और बहुत ही प्यारी एम्ब्रॉयडरी है। और उसके बाद जो है आपको जो है एक चौड़ा सा बॉर्डर मिल जाता है ग्रीन कलर का। और इसकी घेर भी जो है बहुत ही अच्छी है, ऐसा नहीं है कि बहुत ही कम या बहुत ही ज़्यादा घेर है इसमें। और इस तरह से ये पूरी स्कर्ट है, मैं एक बार आपको पूरा दिखा देती हूँ फ्रेंड्स। इस तरह से ये पूरी स्कर्ट है।
और स्कर्ट क्या ये मैं लहंगा ही से बोलूँगी। और बहुत ही खूबसूरत सा इस पर घेर है, आप घेर इसका देख लीजिए फ्रेंड्स। और इसमें जो है बस सिर्फ दो ही लेयर है, एक नेट फैब्रिक की है और ये बहुत ही खूबसूरत सा जो सॉटन का फैब्रिक है, अच्छी क्वालिटी का है वो है। इसमें इन्होंने कोई भी कैन कैन नहीं प्रोवाइड की है। आई थिंक इसलिए इसमें कैन कैन नहीं लगी क्योंकि ये लॉन्ग कुर्ते के साथ ये स्कर्ट और कुर्ते का लुक क्रिएट किया गया है। लेकिन अगर आपके पास आप चाहें तो इसमें कैन कैन लगवा सकते हैं और इसे एक लहंगे का लुक दे सकते हैं जो कि बहुत ही खूबसूरत लगी। इस ड्रेस को आप तीन तरीके से यूज कर सकते हैं। पहला तो आप कुर्ता और स्कर्ट के साथ, दूसरा आप स्कर्ट को जो है किसी टॉप के साथ यूज करके एज अ लहंगा यूज़ कर सकते हैं, तीसरा जो है इस कुर्ते को जो है आप जो है कुर्ता और पैजामा या फिर चूड़ीदार या फिर इसे बिल्कुल ट्राउज़र या फिर स्ट्रेट पैंट की तरह आप इसे सिलवा के इसका अलग से भी लुक क्रिएट कर सकते हैं। इस ड्रेस को आप तीन तरीके से यूज कर सकते हैं। फुल पैसा वसूल ड्रेस है ये और थोड़ा सा हाई रेंज ज़रूर है, लेकिन इस प्राइस में मुझे बिल्कुल भी ऐसा नहीं लगता कि ये हाई रेंज का प्रोडक्ट मैंने आपसे शेयर किया है। वेडिंग फंक्शन या पार्टी के हिसाब से कोई ड्रेस लेने जाते हैं तो इतने कम और इतने अफोर्डेबल प्राइस में कोई चीज़ पसंद ही नहीं आती है। और यहाँ पे तो आपको बहुत सारे ऑप्शन हैं, आप उसको तीन तरीके से भी यूज कर सकते हैं। और मैंने जो दो लहंगे भी जो दिखाए हैं वो भी ऑसम है। और आज के हॉल में मेरा सबको सारे ही सारे ही फेवरेट हैं। आप बताइएगा कि आपको कौन सा सेट सबसे ज़्यादा अच्छा लगा है। बात कर लेते हैं इसके दुपट्टे की। इसका दुपट्टा अगेन बहुत ही खूबसूरत है। एक बार आप पास से देखिए फ्रेंड्स, इसका वर्क कैसा लग रहा है आपको। बहुत ही खूबसूरत, बहुत ही प्रिटी वर्क है। आई थिंक कैमरे में ठीक से आ पा रहा होगा इसका पूरा वर्क। और बहुत ही खूबसूरत सा बॉर्डर है, बहुत ही प्रिटी सा बॉर्डर है। आप देख लीजिए वियर करने पे इसका लुक बहुत ही खूबसूरत आने वाला है। बहुत ही प्रिटी सा बॉर्डर है, इस पे जरी और स्टोन का काम किया हुआ है। ये बॉर्डर जो है आपको चारों तरफ मिल जाएगा इस तरह से। इस तरह से आपको पूरे दुपट्टे में इस तरह से छोटी-छोटी बूटियां मिल जाती हैं लीफ शेप में। और इस दुपट्टे की लेंथ भी एकदम स्टैंडर्ड लेंथ है और इसकी चौड़ान भी बहुत ही अच्छी है। आप देख लीजिए फ्रेंड्स, इस तरह से ये पूरा दुपट्टा है, बहुत ही खूबसूरत है।
दोस्तों ये था मेरा आज का लहंगा हॉल का कलेक्शन। आई होप आपको आज का कलेक्शन ज़रूर पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। मैं मिलती हूँ आपसे एक और नए इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। तब तक खुश रहिए, मस्त रहिए। Bye bye, take care, thanks for watching my video.